Hi to all my beautiful people, कैसे हैं आप सब लोग? आप सभी लोगों का बहुत सारा वाला वेलकम है गाइस आज की इस खूबसूरत सी रीडिंग के अंदर। आई होप आप सभी लोग ठीक हैं, स्वस्थ हैं, सब बढ़िया है। हमारी जो ज़िंदगी होती है ना, इसके अंदर एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक इतने Challenges आते रहते हैं, इतनी चुनौतियाँ आती रहती हैं कि हम हर चुनौती को कंप्लीट करने के बाद एक गहरी सांस लेते हैं, भगवान को शुक्रिया अदा करते हैं और फिर बोलते हैं कि अरे भगवान मेरे साथ ही क्यों, मतलब आपने मतलब क्या मुझे ही चूज़ कर रखा है क्या, बस ओनली आपने सिर्फ और सिर्फ मुझे ही पिक कर रखा है क्या? तो ये कुछ आमूमन हम बातें बोलते ही हैं भगवान से, लेकिन हम इसके पीछे का लॉजिक समझना भूल जाते हैं कि बार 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 एक ही तरीके की या बहुत डिफरेंट डिफरेंट तरीके की चुनौतियाँ या Challenges मेरी ही लाइफ में क्यों आ रहे हैं। ठीक है, हम ऐसा फील करना बंद कर देते हैं। आज की रीडिंग आप लोगों के सामने इसी चीज़ के ऊपर प्रकाश डालने वाली है कि एग्जैक्टली आपकी लाइफ में इतनी सारी चुनौतियाँ क्यों हैं। आज की ये रीडिंग चाहे आप जिस भी एज के हैं, आप चाहे जिस भी वर्क के हैं, आप जहाँ भी रह रहे हैं, आप जो भी लैंग्वेज यूज़ करते हैं, जो भी रिलीजन है, जो भी कास्ट कम्युनिटी, कुछ भी, सबसे रेजोनेट होगी। बिकॉज बीइंग अ ह्यूमन हमारी लाइफ में पैदा होते के साथ Challenges शुरू होते हैं और बहुत बार तो ऐसा होता है कि हम आखिरी सीढ़ी पर होते हैं और फिर भी हम कुछ ना कुछ चैलेंज अभी फेस करके जस्ट आए हुए होते हैं। सो माय Beautiful People, आप सभी लोगों का बहुत सारा वेलकम है इस खूबसूरत से प्यारे से चैनल के ऊपर, जो कि चैनल कम एक बहुत ही खूबसूरत सोल फैमिली है जिसका नाम है ट्रिपल वन TAROT. अगर आप लोग मेरी आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं तो भी मैं आपको बहुत सारा वाला स्वागत करती हूँ, वेलकम करती हूँ। तो आज की रीडिंग का टॉपिक यही है कि आपकी ज़िंदगी में ये जो Challenges हैं वो क्यों हैं, ये आपको क्या सिखाना चाहते हैं और ऐसा क्या करना चाहिए आपको जिसकी वजह से ये Challenges आपकी लाइफ से ख़त्म हो सकें। ठीक है, आइए शुरू करते हैं आज की रीडिंग। आई होप आप लोगों को मैंने टॉपिक तो अच्छे से समझा दिया है। अब मैं बात करती हूँ आपके पाइल सिलेक्शन की। ज़िंदगी के बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं, स्पिरिचुअल, मेंटल, PHYSICAL, PHYSICAL में हेल्थ आ गया आपका, लव, CAREER, फाइनेंस, मनी, हमारी बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं, है ना, बहुत सारे फील्ड हैं हमारी लाइफ के। तो आज उनमें से कुछ स्पेसिफिक इंपॉर्टेंट फील्ड को मैंने एज ए पाइल आप लोगों के लिए यहाँ पर कंपाइल किया है। पाइल नंबर वन में है इमोशनल और PHYSICAL. इमोशनल और PHYSICAL का मतलब हो गया क्या, ऐसे कनेक्शन जहाँ पर इमोशंस इन्वॉल्व है, वहाँ पर पैसे के साथ साथ इमोशंस बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है। जैसे कि आपका कोई जी एफ बी एफ हो सकती हैं, या फिर आपके कोई स्पाउस हो सकते हैं, या आपके कोई मदर फादर हो सकते हैं, सिबलिंग्स हो सकते हैं, ठीक है, या फिर कोई रिलेटिव्स या कोई एक्सटेंडेड फैमिली मेम्बर, कोई भी ऐसा रिश्ता जो इमोशंस से कनेक्टेड है, ठीक है। अगर उसके अंदर आपको अगर इमोशनल चीज़ों में Challenges देखने को मिल रहे हैं, प्यार में Challenges देखने को मिल रहे हैं, या फिर PHYSICAL यानी कि हेल्थ से रिलेटेड बहुत सारे आपको Challenges देखने को मिल रहे हैं, या शरीर में किसी तरीके के विकार को लेके कोई चैलेंज देखने को मिल रहा है, तो आप लोगों ने PILE नंबर वन को पिक करना है, ठीक है। मैं बहुत ही क्लियर आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रही हूँ। फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई पॉइंट छूट जाता है या कुछ समझ नहीं आता है तो आप प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं कमेंट आप लोगों के पढ़ती हूँ, ठीक है। मुझे बहुत अच्छा लगता है आपके कमेंट्स पढ़ना। तो आप मुझे बता सकते हैं इमोशनल एंड PHYSICAL यानी कि वो रिश्ते, रिश्ते और आपकी हेल्थ, आप ऐसे कह सकते हो, ठीक है। अगर आपको यहाँ इस फील्ड में Challenges बहुत देखने को मिलते हैं तो प्लीज़ PILE नंबर वन को पिक करें। PILE नंबर टू है प्रोफेशनल CAREER एंड फाइनेंस। बहुत सारे हमारे प्रोफेशनल रिश्ते होते हैं, या फिर मैं ऐसा कहूँ कि बहुत सारे हमारे प्रोफेशनल एरियाज़ होते हैं, CAREER के बहुत सारे एरियाज़ होते हैं, फाइनेंस के बहुत सारे एरियाज़ होते हैं। तो अगर आपको ऐसी जगह पर जहाँ पे पैसा बनाना है, CAREER के रिलेटेड कुछ करना है, कुछ जिम्मेदारियाँ हैं, ठीक है, इन सब चीज़ों से रिलेटेड अगर आपको, यानी कि मेटलिस्टिक चीज़ों से रिलेटेड अगर आपको कुछ स्ट्रॉन्ग चुनौतियाँ आ रही हैं, कुछ स्ट्रॉन्ग Challenges आ रहे हैं, तो PILE नंबर टू को पिक करें, ठीक है, टू को पिक करें, one and two. I hope आप लोगों को मैंने अच्छे से समझा दिया है। तो रीडिंग की शुरुआत करते हैं। अब रीडिंग की शुरुआत किस तरीके से करेंगे वो भी मैं बता देती हूँ। हम लोग ऐसे करेंगे कि सबसे पहले देखेंगे आपका माइंडसेट, फिर हम लोग देखेंगे स्पेसिफिक सिचुएशन, फिर हम लोग देखेंगे कि ये चुनौती है क्यों, और फिर हम लोग चौथे नंबर पर देखेंगे कि इसका सोल्यूशन क्या कर सकते हैं और आपको इस चुनौती से बाहर निकलना कब तक पॉसिबल हो पाएगा। एक टेंटेटिव टाइम भी देखेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। अगर आप लोगों को ये रीडिंग पसंद आए तो डेफिनेटली मुझे बताना ना भूलें, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके। आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हो उस इंसान के साथ जिसकी ज़िंदगी में भी बहुत सारी चुनौतियां और वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही है, क्योंकि ये जो आज की रीडिंग है ये गाइडेड होने के साथ साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट है और सब लोगों से रेजोनेट होगी। और आप लोग इस खूबसूरत से प्यारे से चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल का पार्ट बन सकते हैं अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। आइए शुरू करते हैं आज की खूबसूरत सी reading. Hi to all my beautiful pile number one people, कैसे हैं आप सब लोग? आप सभी लोगों को बहुत सारा वाला वेलकम गाइस। तो PILE नंबर वन आप लोगों ने पिक किया है, यानी कि इमोशनल एंड PHYSICAL कॉन्सेप्ट आप लोगों ने पिक किया है। आप लोग जानते हैं स्पेसिफिकली मैंने क्यों यहाँ पर मेंशन की ये चीज़? मैंने इसलिए मेंशन की ताकि आप लोगों को कन्फ्यूजन ना हो। बहुत बार ऐसा होता है कि लोगों को कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा हो जाता है। और एक चीज़ और मैं बोलूँगी कि अगर आपको फाइनेंस से रिलेटेड भी कोई इशू आ रहा है तो आप PILE नंबर टू को भी देख सकते हैं, ठीक है।
तो आप लोगों ने पिक किया है pile number one, emotional and physical, यानी कि या तो हेल्थ से रिलेटेड कोई इशू आपको बार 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 आ रहा है या कोई चैलेंज आपको बार बार आ रहा है, या फिर प्यार से रिलेटेड इमोशनल कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कोई चीज़ आपको बार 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 तंग कर रही है और आप समझ नहीं पा रहे हो कि आखिरकार आपके साथ बार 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 ये सिचुएशन हो क्यों रही है। आइए शुरू करते हैं आपकी रीडिंग इमोशनल एंड physical. चलिए स्टार्ट करते हैं। इसको मैं रख देती हूँ यहाँ पर सो that आप लोगों को थोड़ा सा दिखेगा कि हाँ ये आपकी रीडिंग चल रही है। तो आज की जो रीडिंग है उसको हम चार चरणों में डिवाइड करेंगे, चार पार्ट्स में डिवाइड करेंगे या चार लेवल्स में लेंगे। पहला लेवल होगा कि हम देखेंगे मेंटल मेंटल कंडीशंस क्या है आपकी। दूसरा हम लोग देखेंगे कि आ, क्या बोलते हैं आपकी लाइफ में, लाइक आपकी लाइफ में कौन सी सिचुएशन अभी आपको ट्रिगर कर रही है। थर्ड हम देखेंगे कि एक्चुअली में आपके साथ ऐसा हो क्यों रहा है, why these challenges are coming in your life. And fourth हम देखेंगे इसका सोल्यूशन और टेंटेटिव टाइम कि कब ये सब चीज़ें ख़त्म हो पाएंगी। ठीक है, आइए शुरू करते हैं। Pile number one, emotional and physical, यानी लव एंड हेल्थ। ये लव किसी से भी हो सकता है, इमोशंस की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। बेसिकली सबसे पहले देखेंगे आपके mental condition. Pile number one, bottom of the deck क्या है? पेज ऑफ कप्स। ठीक है, पहला कार्ड है नाइन ऑफ कप्स, दूसरा कार्ड है नाइट ऑफ वॉन्ड्स, तीसरा कार्ड है फोर ऑफ पेंटिकल्स और चौथा कार्ड है एट ऑफ वॉन्ड्स। हम्म <clears throat> ठीक है, पहली बात तो मुझे यहाँ पर एनर्जी फील हो रही है Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn and Cancer, Scorpio, Pisces की। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, यानी कि एयर साइन यहाँ पर मौजूद नहीं है। बट अगर एयर साइन आपको दिख नहीं रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप अगर एयर साइन है तो ये आपकी रीडिंग नहीं है। द थिंग इज अभी आप इस एनर्जी में वाइब्रेट कर रहे हैं। ठीक है, मुझे यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी फील हो रही है इस एट ऑफ वॉन्ड्स की, कि ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो आप अपने लाइक अपने मन में दबा के बैठे हैं और उन बातों को ना आप सामने वाले को कहना चाह रहे हो। ठीक है, और उन बातों को आप कह नहीं पा रहे हो एग्जैक्टली। ये आपकी लव का कोई कॉन्सेप्ट हो सकता है, कोई इमोशन से रिलेटेड चीज़ों का आपका कोई कॉन्सेप्ट हो सकता है, या आपके मन की कोई व्यथा हो सकती है जो आप लोगों से शेयर करना चाहते हो। आपको ऐसा लग रहा होगा कि इसको ना फाइनली मेरे को कह देना चाहिए, तब जाके मेरे को रिलैक्स आए, लेकिन कहने का आपके पास कोई वे नहीं है या कोई समय नहीं है, या आप ऐसा सोचते हो कि अगर आपने सामने वाले को ये मन की बात बता दी तो वो आपके बारे में क्या सोचेगा और वो आपके बारे में कैसे रिएक्ट करेगा। तो इस चीज़ की वजह से आपके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें चल रही होंगी अभी हाल फिलहाल। एट ऑफ वॉन्ड्स, बहुत सारे मन की बातें हैं जो आप सामने वाले को कह देना चाहते हो और उनसे कर लेना चाहते हो। कम्युनिकेशन मुझे ज़्यादा दिखा रहा है ये कार्ड। फोर ऑफ पेंटिकल्स, आपके दिमाग में सिर्फ इमोशंस ही नहीं, पैसा भी चल रहा है अभी। आपके दिमाग में ये भी चल रहा है कि ठीक है चलो अब ये तो जो चल रहा है झक्कड़ चल ही रहा है <laughs> कम से कम करियर को भी तो सुध देनी ही पड़ेगी। और एक चीज़ और, आप अपने रिश्तों को इम्प्रूवमेंट पर लेकर जाना चाहते हो। फॉर एग्जाम्पल, आपका, आपको ना अच्छा नहीं लगता कि किसी का भी आ, किसी के साथ भी आपकी लड़ाई झगड़ा हो या कम्युनिकेशन या कनेक्शन बहुत लंबे अरसे तक ख़राब रहे, आपको नहीं पसंद वो बात। तो आपके दिमाग में एक चीज़ बहुत बहुत स्ट्रांगली आती है कि जाओ और उससे बात करो, लाइक एट ऑफ वंस बात करो और उस चीज़ को ठीक कर दो, इम्प्रूव कर दो, ठीक है। तो इम्प्रूवमेंट की एनर्जी है यहाँ पे। नाइट ऑफ वॉन्ड्स, आप अपने माइंडसेट के अंदर अभी बहुत ज़्यादा पैशनेट हैं, चीज़ों को लेकर के बहुत ज़्यादा ऑफेंड नहीं हो रहे हैं, चीज़ों को, Challenges को ले रहे हैं और सोचने की कोशिश कर रहे हैं कि इस चीज़ से ओवरकम कैसे किया जाए। मतलब एक हताश एनर्जी मैं यहाँ पे महसूस नहीं कर रही हूँ, जो बहुत अच्छी बात है। मतलब एक हताश एनर्जी नहीं है यहाँ पर, एक पावरफुल एनर्जी है, एक पैशनेट एनर्जी है, ओके, जो कहीं ना कहीं चिल्ला चिल्ला के कह रही है कि एक समय ऐसा ज़रूर आएगा जब फाइव ऑफ कप्स की सॉरी नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी आएगी, यानी कि विश फुलफिलमेंट और ग्रेट अबेंडेंट वाली एनर्जी आएगी। अबेंडेंस सिर्फ पैसे में नहीं होता, अबेंडेंस हर चीज़ में होता है। अबेंडेंस का मतलब ही होता है प्रचुर मात्रा में, ठीक है। तो वो चीज़ किसी भी चीज़ में हो सकती है, प्यार में, पैसे में, हेल्थ में, पीस में, ठीक है, अबेंडेंट पीस। तो ये एनर्जी मुझे आप लोगों की अभी यहाँ पर लग रही है, ये माइंडसेट आपका लग रहा है। अगर आपका माइंडसेट, मुझे ना कार्ड नहीं आया यहाँ पे, लेकिन कुछ लोगों के लिए मुझे एक चीज़ अंदर से फील हो रही है इंट्यूटिवली कि आप में से कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड या नेगेटिव फील करते हैं बिकॉज ऑफ एनी ट्रॉमा या एनी कोई पास्ट रिलेशनशिप या फिर किसी तरीके के हेल्थ इशू की वजह से अपने आप को थोड़ा सा संकोची महसूस करते हैं। और आप में से बहुत सारे ऐसे लोग अभी होंगे एट प्रेजेंट जिनका मेंटल स्टेट ये चल रहा है एकदम डिप्रेशन वाला, कि किसको बोलें, क्या बोलें, क्या कहें, पता नहीं क्या सोचेंगे क्या नहीं सोचेंगे वाली एनर्जी मैं यहाँ पर महसूस कर रही हूँ। तो ये तो रही आपकी मेंटल स्टेट की बात। अब हम बात करेंगे आपकी सिचुएशन की, ठीक है। क्या सिचुएशन एक्चुअली में हो रही है आपके साथ। Intensity, The creator, friendliness, bottom of the deck isolation का कार्ड है, कार्ड नंबर थ्री, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो पहला कार्ड आया था यहाँ पे इंटेंसिटी, दूसरा कार्ड आया यहाँ पर द क्रिएटर, ठीक है, तीसरा कार्ड आया यहाँ पर द फ्रेंडलीनेस, चौथा आया यहाँ पर द पेशेंस, फिर आया यहाँ पर second card possibilities, card number two possibilities, conditioning, bottom of the deck isolation का भी कार्ड है, है ना। दो कार्ड और निकालूंगी मैं आप लोगों के लिए, मुझे फीलिंग आ रही है क्योंकि। फिर है आपका थंडर बोल्ट का कार्ड और फिर है आपका अलोननेस का card. Okay, bottom of the deck है शेयरिंग, शेयरिंग केयरिंग। ओके, तो पाइल नंबर टू पीपल, अब मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ Challenges, ठीक है, ये आप लोगों से रेजोनेट होंगे। एक चीज़ मैं यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग देख रही हूँ कि जैसा आपने, आप किसी रिश्ते के अंदर आए, आप हंड्रेड परसेंट उस रिश्ते को लेकर के इतने इतने लॉयल हो जाते हो, है ना। पाइल नंबर वन पीपल, आप इतने लॉयल हो जाते हो उस कनेक्शन को लेके कि जो वो सामने वाला बंदा डिज़र्व करता है ना, उससे भी कई गुना ज़्यादा आप उस पर्सन को दे देते हो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, बंदा डिज़र्व करता है सौ, आप उसको हज़ार दे देते हो, ये गलत है। <laughs> एनीवेज, अगर सिचुएशन की मैं यहाँ पे बात करूँ तो मुझे यहाँ पे पेशेंस की एनर्जी बहुत ज़्यादा नज़र आ रही है। लाइक आप किसी चीज़ का बहुत लंबे अरसे से इंतज़ार कर रहे हो, ये कोई रिलेशनशिप की व्यथा हो सकती है, या फिर आप अपने आप को एकदम कंडीशनड और नेगेटिव फील कर रहे हो because of your physical health और योर PHYSICAL इश्यूज़। आपको ऐसा लग रहा है कि अगर ये PHYSICAL इश्यूज़ नहीं होते, हो सकता है आप में से कुछ लोग अनफिट हैं, अनफिट इन सेंस कि या तो ज़्यादा वेट है, ओवर वेट है, या फिर अंडर वेट है, ठीक है। मैं यहाँ पे कोई बॉडी शेमिंग नहीं कर रही हूँ, जो एनर्जीज आ रही है वही बता रही हूँ, ठीक है। तो कुछ लोग अंडर वेट है या ओवर वेट है और वो सोचते हैं, बहुत बार सोचते रहते हैं कि आ, मैंने ऐसा करना है, मैंने वैसा करना है, मैं ये करूँ, मैं या वो करूँ, लेकिन किसी नतीजे पर नहीं पहुँचते हैं और उसका रिजल्ट क्या आता है, ज़ीरो।
कुछ लोग यहाँ पे ऐसे भी होंगे जो अपने वेट या अपने बॉडी या अपने PHYSICAL पोटेंशियल को लेकर के बहुत सीरियस है और काम कर रहे हैं, लेकिन उनको रिजल्ट नहीं मिल रहा है। बार बार उनको सेम चैलेंज फेस करने को मिलता है, ठीक है। लोगों की तरफ से ताने और नेगेटिविटी देखने को मिलती है। यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो अपने PHYSICAL हेल्थ को लेकर इतने परेशान हैं कि उन्हें कंडीशनड महसूस होता है। कंडीशनड इन सेंस एक ऐसी एनर्जी जहाँ पर बंदा सिर्फ पड़ा है, वो कुछ कर नहीं पा रहा है। आपके मन में जज्बा बहुत है, जुनून बहुत है, कुछ कर गुजरने की एनर्जी बहुत है, लेकिन आप कर नहीं पा रहे हो because of this conditioned energy, because of this physical issue, ठीक है। आप अपने आप को अकेला महसूस करते हो। आपने किसी ऐसे रिलेशनशिप में इन्वेस्ट किया या किसी ऐसे रिश्ते के अंदर आपने अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करी जहाँ पर आपको कुछ मिला नहीं, या आपने सामने वाले के लिए हमेशा बहुत किया लेकिन सामने वाले ने आपके लिए टेन परसेंट भी नहीं किया, ठीक है। या फिर आप अपनी बातें सामने वाले को अपने रिलेशनशिप के अंदर या अपने किसी इमोशनल रिलेशन को, चाहे वो पेरेंट्स का हो, चाहे सिबलिंग्स का हो, चाहे रिलेटिव्स का हो, फ्रेंड्स का हो, किसी को भी आप समझाने की कोशिश करते हो लेकिन वो बंदा समझता नहीं है। अगेन कम्युनिकेशन, मिसकम्युनिकेशन की एनर्जी कि वो बंदा समझता नहीं है, वो आपको उल्टा ले लेता है, वो आपको मिस मिस कम्युनिकेट कर लेता है, आपको मिसअंडरस्टैंड कर जाता है, ठीक है। और लास्ट किसी भी रिश्ते का क्या रहता है? अलोननेस, अकेलापन। आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपनी लाइफ के अंदर इस प्रेजेंट ट्रॉमा को फील कर पा रहे हैं कि आप चाहे किसी इंसान के लिए कितना भी कर लें, कितना भी कितना भी कर लें, चाहे फिर वो फ्रेंडशिप हो, चाहे वो रिलेशनशिप हो, चाहे वो कोई सा भी इमोशनल कनेक्शन हो, एंड में लास्ट में आप अलोन ही एनर्जी फील करते हैं। लाइक जब आपको किसी की ज़रूरत होती है तो कोई भी आपके साथ खड़ा नहीं होता है। जब किसी और को आपकी ज़रूरत होती है तो आप हमेशा हर किसी की एनर्जी में खड़े रहते हैं, फुल इंटेंसिटी के साथ, फुल पावर के साथ, ठीक है। और एक चीज़ और मैं यहाँ पे फील कर रही हूँ और वो है थंडर बोल्ट की एनर्जी। अभी हो सकता है कि आप अपने किसी पास रिलेशनशिप या किसी ऐसे रिश्ते को लेकर के टावर की एनर्जी में रहे हैं कि आपको ऐसा लगा कि सब कुछ ख़त्म हो गया, सब कुछ ख़त्म हो गया, सब कुछ नेगेटिव विरक्ति के भाव में चल रहा है, कुछ भी अच्छा नहीं है, कुछ भी स्टेबल नहीं है। इनफैक्ट ऐसा भी हो सकता है कि उस रिश्ते या उस चैलेंज की वजह से आप स्पिरिचुअलिटी में बहुत इन्हांस हुए, ठीक है, आप TAROT में बहुत इन्फ्लुएंस हुए आप TAROT से, ठीक है, बहुत आपने you know indulging की एनर्जी आपकी तब से आई, आप अपने आप को सीखे हैं। अगर आप अपने इस रिश-, ये अगर किसी के साथ ऐसा हुआ है तो उसकी एनर्जी बता रही हूँ कि अगर आपके साथ ऐसा कुछ हुआ है कि आपने किसी रिश्ते में बहुत कुछ दिया लेकिन आपको वहाँ से सिर्फ थंडरबोल्ट नेगेटिव टावर की एनर्जी आई है, तो आप अपने आप को फील करके देखो कि उस रिश्ते के आने से पहले आप कैसे थे और अब आप कैसे हो, आप में ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा, ठीक है। तो बहुत कुछ आपने गवाया है तो बहुत कुछ आपने सीखा भी है। लेकिन अब हम बात करेंगे कि ये Challenges आपके साथ है क्यों। तो Challenges आपके बहुत सारे, अ, एस्पेक्ट्स में हैं, चाहे फिर वो फ्रेंड हो, चाहे, अ, फैमिली हो, मिसकम्युनिकेशन, मिसअंडरस्टैंडिंग, पेशेंस, अ, ओवर गिवर की एनर्जी, लास्ट में अकेले रह जाना, कुछ चीज़ों को लेके अपने आप को कंडीशंस और हताश हारा हुआ महसूस करना, मन से पैशनेट होना लेकिन तन से कहीं ना कहीं विरक्ति, नेगेटिविटी के भाव में जाना। ओके, तो ऐसी एनर्जीज मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए फील कर रही हूँ। तो Challenges मैं फील कर रही हूँ अकेले रह जाने का, अपनी बात को ठीक से न समझाने का, नेगेटिविटी में बार बार जाने का, किसी चीज़ का बहुत ज़्यादा हमेशा इंतज़ार करने का चैलेंज, और हमेशा you know लोगों के लिए करना लेकिन लोग कभी आपके लिए करते नहीं हैं, और ये सेम सेम साइकिल हमेशा आपके साथ रिपीट होती रहती है। तो ये पाँच छः Challenges मैं फील कर रही हूँ आप लोगों के लिए, और इसके अंदर PHYSICAL ATTRIBUTES भी शामिल हैं। अब हम बात करते हैं that why these kind of challenges are there in your life. इस तरीके के नेगेटिव Challenges आप लोगों की ज़िंदगी में आखिरकार क्यों हैं, ठीक है। ओके, ये वाइस वर्सा डेक है। One two three four five six seven. Hmm so my beautiful pile number one people, ये चीज़ें कहीं ना कहीं मैं समझ गई थी। अगर मैं कार्ड्स नहीं भी निकालती ना तो भी मैं आपको बता पाती कि आखिरकार आपके साथ ऐसी सिचुएशंस या इश्यूज होते क्यों हैं। देखिए, सबसे पहला कार्ड यहाँ पर आया था एट ऑफ वॉन्ड्स का, एट ऑफ वॉन्ड्स। लेकिन ये एट ऑफ वॉन्ड्स ऐसे नहीं आया है, ये एट ऑफ वॉन्ड्स ऐसे आया है। आपको पता है पाइल नंबर वन पीपल, आपके साथ में मिसकम्युनिकेशन और मिसअंडरस्टैंडिंग के Challenges क्यों बार बार आते हैं या इमोशनल Challenges आपकी लाइफ में क्यों आते हैं बार बार? क्योंकि आप कभी भी अपना स्टैंड नहीं लेते, ठीक है। आपको जो अच्छा लगता है आप उसके लिए स्टैंड नहीं लेते, जो आपको बुरा लगता है आप उसके लिए स्टैंड नहीं लेते। आपको बहुत ईजीली नो बोलना नहीं आता, आप हमेशा सामने वाले को नो नहीं बोल पाते। अगर कुछ चीज़ आपको अच्छी लग रही है तो आप उसके लिए हाँ, और कोई चीज़ बुरी लग रही है तो उसके लिए ना बोलने की एनर्जी में या पोटेंशियल में नहीं रहते हैं। कोई भी आपको मूर्ख बनाने की एनर्जी में रहता है हमेशा। और जब आपका घड़ा भर जाता है और जब आप सामने वाले को समझाने की एनर्जी में जाते हो तो सामने वाले को ऐसा लगता है कि अरे इसके मुंह में भी ज़बान है भाई, ये भी बोल सकती है, बोल सकता है। अच्छा, और अगर ये बोल सकती है, बोल सकता है, तो ये अभी क्यों बोली, पहले क्यों नहीं बोली? इसका मतलब इसको ना मैंने कुछ ज़्यादा ही पैम्पर कर दिया, इसको कुछ ज़्यादा ही मैंने छूट दे दी, और फिर वो नेगेटिविटी के साथ बढ़ता चला जाता है, ठीक है। तो सबसे पहला रीज़न है यहाँ पर कि आप अपने लिए स्टैंड नहीं लेते, आप अपनी इच्छाओं के लिए स्टैंड नहीं लेते। आप कभी ये नहीं सोचते कि ये चीज़ मुझे सूट हो रही है या नहीं हो रही है। आप हमेशा ऐसा सोचते हैं कि चल कोई बात नहीं ना, इट्स ओके, कोई बात नहीं ना, इट्स ओके। लेकिन ये इट्स ओके आपको बहुत बहुत नेगेटिव पड़ता है। सेकेंड इशू आपके साथ क्या है, आप सामने वाले के लिए वो सब करने को तैयार हो जाएंगे जो आप कभी खुद के लिए नहीं करेंगे।
आप ऐसा कैसे कर सकते हैं, मुझे एक बात बताइए। आप खुद को प्रायोरिटी नहीं देते हैं यार। आपके इमोशनल कनेक्शंस क्यों ख़राब होते हैं, क्यों इतने नेगेटिव Challenges आते हैं? बिकॉज आप अपने आप को कभी भी प्रायोरिटी नहीं देते हैं, आप अपने आप को कभी भी हैप्पी एनर्जीज में नहीं रखते हैं, ठीक है। आप दूसरों के लिए वो सारे स्ट्रगल कर लेंगे जो आप खुद के लिए कभी नहीं कर पाते हैं। नेक्स्ट आप लोगों के लिए यहाँ पर आया है स्टार इन रिवर्स, और आपको पता है ये क्यों आया है? क्योंकि आप लोगों से अनएक्सपेक्टेड बहुत सब कुछ एक्सपेक्ट कर लेते हैं। आपकी जो एक्सपेक्टेशंस है ना वो हाई हो जाती है। क्यों हाई हो जाती है? बिकॉज आप इतना करते हैं लोगों के लिए, ठीक है, इसलिए। नेक्स्ट आप लोगों के लिए यहाँ पर आया हुआ है नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड। नाइट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, आप इतना ज़्यादा पैशनेट रहते हैं लोगों के लिए कि लोग आपको टेकन फॉर ग्रांटेड लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आप लोगों की लाइफ में PHYSICAL एस्पेक्ट्स क्यों है ख़राब? आपके लिए आया है सेवन ऑफ सोर्ड्स। आप अपने लिए प्लानिंग नहीं करते हैं, ठीक है, आप अपनी लाइफ को लेकर के सतर्क नहीं रहते हैं। आप लोगों की ज़िंदगी में खुशी और हैप्पीनेस भरने की कोशिश करते रहते हैं, लेकिन खुद को कभी भी इम्पोर्टेंस नहीं देते। आप ऐसे बहुत सारे लोगों का अगर मैं न्यूमरो चार्ट एनालिसिस करूँ ना आप लोगों के डेट ऑफ बर्थ का, तो डेफिनेटली एक चीज़ बहुत स्ट्रांग निकलेगी कि आप लोगों का लेसन है इस धरती पर आकर ये सीखना कि आप खुद को कैसे पैम्पर कर सकते हो, खुद को कैसे इंपॉर्टेंस दे सकते हो, खुद को कैसे प्रायोरिटी दे सकते हो। अब से जब भी आप किसी रिलेशनशिप में इन्वेस्ट करने की कोशिश करें ना, तो एक चीज़ ज़रूर देखिएगा कि सामने वाला बंदा इतना डिज़र्व करता है या नहीं। कहीं आप ना हमेशा गलत जगह पे जा कर के अपना दिल लगाते हैं, हमेशा आप गलत जगह पे जाके अपना टाइम इन्वेस्ट करते हैं। आप हमेशा सामने वाले को ना समझाने की कोशिश बहुत लेट में करते हैं, जब चीज़ें बिल्कुल ख़राब हो जाती हैं। आप कभी भी अपने लिए लड़ते नहीं, अपने लिए स्टैंड नहीं लेते हैं। तो पाइल नंबर वन पीपल, और फिर क्या ही मिलेगा आपको, ऑब्वियस सी बात है। नाउ लेट्स चेक कि डिवाइन स्पिरिट गाइड्स आपको क्या गाइडेंस देना चाहती हैं फॉर दिस एनर्जी। वैसे सही बताऊं तो पाइल नंबर वन पीपल, आप लोग बहुत ज़्यादा महान बनने के चक्कर में ना, एक्चुअली आप महान बनना नहीं चाह रहे हो, आपका, आपका इनेट ही ऐसा है, लाइक आप हो ही ऐसे। लेकिन इस महान बनने की एनर्जी में ना, मैं सच बता रही हूँ, आपने अपना डब्बा गोल करा हुआ है सच्ची। Self acceptance, take charge and action and no. Bottom of the deck, blessings and abundance. देखिए आपके लिए यहाँ पर आ रहा है PHYSICAL जितने भी Challenges उसके लिए आ रहा है कि जैसे हैं जो है कुछ भी कर रहे हैं, प्लीज़ अपने आप को एक्सेप्ट कीजिए उसी लेवल पे, उसी एनर्जी में। आप बहुत कुछ अच्छा कर सकते हैं अपने साथ। अपनी लाइफ का चार्ज लीजिए, एक्शन लीजिए और आगे बढ़िए। एंड आपके लिए आया है यहाँ पर no, that you don't need to pay attention towards what people think about you. वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, क्या बोलते हैं, आपको इससे कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। आपको अपना पोटेंशियल पता है, अपनी लाइफ का चार्ज, अपनी लाइफ का जो रिमोट है ना, जो सब लोगों को आप पकड़ा देते हो, उसको सिर्फ अपने पास रखो, हम्म, और उससे आगे बढ़ने की कोशिश करो। ओके, मैं भड़का नहीं रही हूँ, मैं आपको अपनों से दूर नहीं कर रही हूँ, लेकिन हाँ एक चीज़ मैं ज़रूर बोलूँगी जो आपको पसंद है उसके लिए हाँ, और जो आपको नहीं पसंद है उसके लिए ना करना सीखिए, आपके लिए बहुत ज़रूरी है pile number one people. Now let's check कि इसका उपाय क्या हो सकता है। उपाय तो मैंने आपको सारे बता ही दिए हैं। ये जो Challenges आपकी लाइफ में आ रहे हैं ये ऐसे आते रहेंगे जब तक आप खुद को इंपॉर्टेंस नहीं देंगे। फिर भी अगर आपको किसी तरीके का लव इशू आ रहा है because of any third party situation, या आपको सच्चे प्यार की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, या आप हमेशा नेगेटिव फील करते रहते हैं, तो पहले तो अपने इन इमोशंस को हील कीजिए, ठीक है। और आप फिर एक रेमेडी कर सकते हैं। कृष्ण जी का कोई भी मंदिर लीजिए और वहाँ पे जाकर के शहद या बांसुरी, ठीक है, या फिर एक पान, मीठा पान, ठीक है, उसमें कुछ खराब वराब नहीं होना चाहिए, मीठा पान जा कर के कृष्ण जी को अर्पण कर दीजिए। स्पेसिफिकली वो कृष्णा का ही मंदिर होना चाहिए, ठीक है, तब जाके सिचुएशंस आपकी क्लियर हो जाएंगी। और आपकी ये जो नेगेटिव इमोशंस और PHYSICAL चीज़ों को लेके जो Challenges है ना, वो आने कब ख़त्म होंगे? वो आने तब ख़त्म होंगे जब आप ऐसी चीज़ों को और ऐसे लोगों को एंटरटेन करना बंद करेंगे, आप अपने मन की सुनना शुरू करेंगे। मोर ओवर ये टाइम होगा सर्दियों का, जब बहुत कड़ाके की ठंड पड़ रही होगी। तो अपने जहाँ पर मैं रह रही हूँ वहाँ पर तो ठंड होती है नवंबर, दिसंबर, जैन, फैब, मार्च कभी कभार, ठीक है। तो ये चार पाँच महीने ठंड होती है। तो आप इस चीज़ को समझ जाइए और अपने हिसाब से अब आगे चीज़ों को कीजिए, ओके। तो emotional and physical guys, pile number one, ये थी आप लोगों की रीडिंग। आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन के माध्यम से। अपना ख्याल रखिएगा और प्लीज़ यार, प्लीज़ नोट कर लो, लिख लो यार, लेकिन करो। अब नहीं खड़े होगे अपने लिए तो कब खड़े होगे? मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता ऐसी एनर्जीज आती हैं तो। Please do something for yourself, okay. अपने ऊपर काम कीजिए और ख़ुद से ढेर सारा वाला प्यार कीजिए। इस वीडियो को लाइक करके शेयर कीजिए उस इंसान के साथ जिसके लिए आपको ऐसा लगता है कि हाँ, इस बंदे को ये रीडिंग देखने की बहुत ज़रूरत है, ठीक है। और आप लोग मुझे आ, मेल कर सकते हैं on my mail ID for any personal pay readings, अगर आपको और ज़्यादा डिटेल में कुछ चाहिए तो या समझना है तो। या फिर आप लोग मुझे INSTAGRAM पे मैसेज कर सकते हैं। INSTAGRAM पे मुझे फॉलो करना ना भूलें। सही INSTAGRAM का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, जो है ऑफिशियल ट्रिपल वन TAROT, ठीक है। अपना अपना ख्याल रखिएगा, खुद से प्यार कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye. Hi to all my beautiful pile number two people, कैसे हैं आप सब लोग? आप सभी लोगों का बहुत सारा वाला welcome करती हूँ मैं आज की इस खूबसूरत सी रीडिंग के अंदर। तो हमारी ज़िंदगी में है बहुत सारे Challenges और आप लोगों ने पिक किया है PILE 2 को, यानी कि प्रोफेशनल CAREER एंड फाइनेंसेस को। तो आइए शुरू करते हैं आप लोगों की रीडिंग। आपने स्पेसिफिकली मनी और CAREER को यहाँ पे इंपॉर्टेंस दी है। That means हो सकता है कि Challenges आपको बार बार रिपीट हो रहे हैं स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल CAREER और फाइनेंस में, है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। एंड मैं उम्मीद करती हूँ, दुआ करती हूँ कि आज की इस रीडिंग के अंदर आपको एक बहुत ही सॉलिड और बहुत ही क्लियर सॉल्यूशन डेफिनेटली मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं, किस बात की चिंता फिर। चलिए तो my beautiful beautiful pile number two people, professional and career finances. सबसे पहले हम लोग देखेंगे आपका करंट माइंडसेट, फिर हम लोग जाएंगे आगे किस चीज़ के अंदर, that what kind of situations you have right now, current situations. फिर हम लोग देखेंगे आपके Challenges क्यों हैं, और फिर हम उपाय और टाइम पे जाएंगे, ठीक है। Seven of swords, king of wands, the tower और the justice. Bottom of the deck है two of wands. Pile number two people, over thinking के पुतले बन गए हैं आप, ठीक है। हमेशा बस over thinking, over thinking, over thinking करते रहते हैं चीज़ों को लेकर के। माना ज़िंदगी के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आ, सही लेवल पर या सही तरीके से नहीं चल पा रही हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप चीज़ों को लेकर के हमेशा ओवरली ओवरली सोचते रहें, क्योंकि अगर आप इतना ओवर सोचेंगे तो सिचुएशंस आपकी लाइफ में कभी भी हैप्पीनेस की तरफ नहीं जाएंगे। आप अपने आप को बहुत सारी जगह एक नेगेटिव पैटर्न में देखेंगे और आपकी इससे हेल्थ और आपके रिलेशनशिप्स दोनों ख़राब हो सकते हैं। तो इस चीज़ का थोड़ा सा ख्याल रखें। आपका प्रेजेंट स्टेट ऑफ एनर्जी है, यहाँ से कहीं मेरे को दूर भाग जाना है, लाइक सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, कहीं दूर भाग जाना है मैंने, और uh, मैं अब बस इन टावर मोमेंट्स को देख देख के तंग हो गई हूँ और अब मैं इन्हें नहीं देख पा रहा हूँ। और uh, कोई जैसे कोई सपोर्ट नहीं है यहाँ पे। मुझे एक चीज़ और यहाँ पे फील हो रही है, जैसे कि किसी तरीके का या किसी इंसान का या किसी पर्टिकुलर चीज़ का या किसी का ना एक एक सपोर्ट सिस्टम नहीं है यहाँ पर, एक सपोर्ट लेवल मैं नहीं देख पा रही हूँ। और उस सपोर्ट न होने की वजह से भी आप अपने आप को अकेला और बेजार महसूस करते हैं बहुत बार। आ, ऐसा हो सकता है कि आपके परिवार में तो बहुत सारे लोग हैं, ऐसा कुछ लोगों के साथ हो सकता है कि परिवार में तो बहुत सारे लोग हैं, आसपास भी बहुत सारे लोग हैं, लेकिन सीन ये होता है ना कि जहाँ पे बंदा अपने मन की बात सामने वाले से नहीं बोल पाता है, तो वो चीज़ मुझे यहाँ पे बहुत स्ट्रांग लग रही है। लाइक आप अपने मन की बात को ना सामने वाले को नहीं बोल पा रहे हो और आप ऐसा सोच रहे हो कि अब आपको करना क्या चाहिए, लाइक कहीं भाग जाओ क्या, सिक्स ऑफ सोर्ड्स, किसी ऐसी जगह भाग जाओ क्या कि जहाँ मतलब आपको आ, बहुत कुछ देखना ना पड़े या बहुत कुछ आपको सोचना ना पड़े। ऐसी एनर्जीज यहाँ पे बहुत स्ट्रांग मैं फील कर पा रही हूँ, ठीक है। सिक्स ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। I must say बहुत सारी चीज़ों के अंदर आप अपने आप को बहुत ज़्यादा टिपिकली एग्जॉस्ट फील कर रहे हो, आपके एग्जॉशन की एनर्जी भी है यहाँ पर। और एक चीज़ और मैं यहाँ पे फील कर रही हूँ आप लोगों के लिए, वो है कि लाइक टावर तो है है लेकिन जस्टिस का भी कार्ड है, तो आपके दिमाग में एक पॉइंट ये भी है कि चाहे जो मर्जी हो जाए लड़ना तो पड़ेगा ही, क्योंकि हो सकता है आपके पीछे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बहुत सारी हैं, ठीक है। तो अभी आपका मेंटल स्टेट क्या चल रहा है, भाग जाऊं, क्या करूं, एग्जॉशन, यार अब ये सह नहीं पा रहा हूं मैं, मैं बहुत अकेला रह गया हूं या बहुत अकेली रह गई हूं और मेरे साथ भगवान जस्टिस करेंगे या नहीं करेंगे। तो ये तो प्रेजेंट स्टेट ऑफ एनर्जी आप लोगों की चल रही है। अब हम बात करते हैं कि what what is the exact situation और सबसे बड़ी बात कि Challenges क्या क्या आ रहे हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं। Exact situation. Hmm, Eight of Cups. Okay. Consciousness, the conditioning, फिर आपके लिए यहाँ पे आया है इंटेंसिटी और फिर आया आपके लिए यहाँ पर इंटीग्रेशन। I hope आप लोगों को कार्ड सीधे दिख रहे हैं ठीक से। मैंने आज चेक नहीं किया कि कैसे दिख रहे हैं, <laughs> पता नहीं एनर्जीज इतनी हैवी थी या हाई थी कि बस। फिर है ten of pentacles, seven of wands, nine of wands, the chariot, queen of cups और नाइट ऑफ कप्स। इसको यहाँ रख देती हूँ मैं, ठीक है। ओके, तो पाइल नंबर टू पीपल, क्या सिचुएशन चल रही है मालूम है? सिचुएशन ये चल रही है कि एक कहावत होती है, अंधा पीसे कुत्ता खाए। हम्म तो मतलब कर बहुत रहे हो, बहुत कर रहे हो, बहुत बहुत करने की कोशिश कर रहे हो। हो सकता है आपको कई बारी आप जो कुछ भी मेहनत कर रहे हो उसका, उस स्ट्रगल का फल भी आपको मिलता है, लेकिन वो ना एग्जैक्टली टर्न नहीं होता है किसी बेनिफिट में, टर्न नहीं होता है किसी अपॉर्चुनिटी में, वो वेस्ट चला जा रहा है बार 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 बार, ठीक है। आप हो सकता है बहुत जगह इंटरव्यू दे रहे हो, आप एक सेटिस्फाइड जॉब की तलाश में हो, लेकिन वो एक पॉजिटिव सेटिस्फाइड जॉब आपको कहीं मिल नहीं पा रही है। आप सोच रहे हो बहुत कुछ अच्छा क्रिएट करने के लिए, लेकिन आपको वो वो क्रिएट नहीं हो पा रहा है, वो क्रिएशन नहीं हो पा रहा है चीज़ों का। आपके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें ना एक के बाद एक के बाद एक के बाद चलती रहती हैं। आपके पास बहुत सारे आइडियाज़ आते हैं, लेकिन कोई भी आइडिया भी काम नहीं कर रहा है, ठीक है। मुझे यहाँ पे बहुत सारे लोग नज़र आ रहे हैं जिनके पास डेबिट्स भी हैं, ठीक है।
जिनके पास और हाँ डेबिट्स भी हैं, कुछ ऐसे नेगेटिव डेबिट्स जो कि किसी तरीके का ऐसा कोई कर्जा या किसी तरीके की कोई ऐसी चीज़ जिसकी वजह से आप बहुत नेगेटिव फील कर रहे हैं, ठीक है। और एक चीज़ और मैं यहाँ पे फील कर रही हूँ कि आप अपने आप को बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं विद this condition card. आप फुल इंटेंसिटी में, हाई पावर में कुछ बड़ा क्रिएट करना चाहते हैं, अपने आप को बैलेंस रखना चाहते हैं, आप स्पिरिचुअलिटी में बहुत बिलीव करते हैं, ठीक है, आप भगवान में बहुत बिलीव करते हैं, लेकिन जब सामने सब कुछ इतना नेगेटिव चल रहा हो ना तो बंदे का विश्वास डगमगा जाता है, राइट। तो मुझे यहाँ पे ऐसी फीलिंग आ रही है कि आप जिस भी चीज़ में हाथ डाल रहे हो ना, वो चीज़ कहीं ना कहीं नेगेटिवली बाउंस बैक हो रही है और आपको ऐसा लग रहा है जैसे कुछ भी सही तरीके से काम नहीं कर रहा है। आप लोग एक बार ही चेक कीजिएगा कि आपका, आपके डेट ऑफ बर्थ में इलेवन ट्वेंटी टू आता है या नहीं आता है, ठीक है। जिन इन ये जो समस्याएं बार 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 क्रिएट स्पेशली उन लोगों के साथ हो रही होगी जिनकी डेट ऑफ बर्थ में कहीं ग्यारह या बाईस आता है, ठीक है। एक चीज़ तो मैं यहाँ पे बहुत स्ट्रांग महसूस कर रही हूँ गाइस कि ये जो चैलेंज आपके प्रोफेशन लाइफ में या करियर फाइनेंस में आ रहा है, इसका जो रिश्ता आपके पास्ट से भी है, लाइक आपके पास्ट पूर्व जन्म की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है, उससे भी है। और दूसरा आपके प्रेजेंट लाइफ के जो कुछ थॉट प्रोसेस है उससे भी है, ठीक है, वो मैं आप लोगों को बताऊंगी, बट पहले करंट थोड़ी सिचुएशन जान लें। तो कुछ लोग हैं यहाँ पे जो न्यू जॉब की तलाश में है, कुछ लोग हैं जो न्यू अपॉर्चुनिटी की तलाश में हैं, लेकिन चाहे आप किसी भी चीज़ की तलाश में, वो तलाश आपकी ख़त्म हो नहीं रही है, आपको एक सही वे नज़र नहीं आ रहा है, आपके challenges related to career and finance ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे हैं। आप बहुत सारी चीज़ों में स्ट्रगल की एनर्जी में, बहुत सारी चीज़ों में आप अनडिसाइडेड सिचुएशंस के अंदर पार्टिसिपेट कर रहे हैं बहुत बहुत ज़्यादा, और आपको ऐसा लग रहा है कि कहाँ से आप चीज़ों को क्रिएट कर पाओ या चीज़ों को सही कर पाओ। आपके पास होने को बहुत कुछ है, लेकिन चीज़ें धीरे धीरे आपके लाइफ से या लेवल से ख़राब हो रही हैं या ख़त्म हो रही हैं, आप चीज़ों को खो रहे हो, ठीक है। चैरियट का कार्ड है और I must say queen of cups का कार्ड है यहाँ पे, तो मैं फिर बोलूँगी कि आप अपने इमोशनल बैगेजेस को, आप अपने इमोशंस को और अपने करियर को कहीं ना कहीं मिक्स कर रहे हो, मुझे ये एनर्जी भी फील हो रही है यहाँ पे, ठीक है। नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है, आप लोगों के लिए ओवर गिवर की एनर्जी में रह रहे हो। मुझे तो समझ नहीं आता कि क्यों ओवर गिवर की एनर्जी में रहते हो। मैं आप लोगों को एक एग्जाम्पल दूँ, पहले ना मैं बहुत ओवर गिवर की एनर्जी में रहती थी, मैं फ्री में रीडिंग्स कर देती थी लोगों की और बहुत कुछ करती थी, और मैं बदले में उनसे कहती थी कि आप एक पेड़ लगा देना या आप ये कर देना वो कर देना, और बदले में वो वो उस चीज़ को भी नहीं करते थे, ठीक है, और उस चीज़ का नेगेटिव इफेक्ट मेरी हेल्थ पर पड़ता था। हम्म, तो मुझे एक चीज़ बहुत स्ट्रांगली समझ आई कि जहाँ पर मतलब ज़रूरत ना हो ना, वहाँ पर ओवर गिवर नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ इससे आपका खुद का नुकसान होगा, और आपका नुकसान होने की वजह से आपके आसपास के लोग तो चलो सफ़र करेंगे जो करेंगे, जो जेन्युइन लोग हैं वो भी सफ़र करेंगे क्योंकि आप सफ़र कर रहे हो, राइट।
तो याद है last to last year I guess, या शायद लास्ट ईयर में बहुत बार ऐसा हुआ है कि मैं कितनी बार बीमार हुई हूँ। मैंने कितनी बार आप लोगों से कहा है कि नहीं मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, कितनी बार वीडियोस नहीं आए, कितनी बार इतना कुछ नेगेटिव हुआ। ऐसा क्यों? बिकॉज मैं ओवर गिवर की एनर्जी में बहुत रहती थी, ठीक है। ओवर गिवर की एनर्जी में रहना बंद कीजिए pile number two people, otherwise आपके लिए, आपकी लाइफ के लिए, आपकी हेल्थ के लिए, किसी भी चीज़ के लिए ठीक नहीं होगा, ओके। तो सिचुएशंस यहाँ पर क्या है आप लोगों के लिए कि आपका माइंड स्टेट तो ये चल रहा है और Challenges ये आ रहे हैं। पॉइंट्स में अगर थोड़ा सा ब्रीफली डिस्क्राइब करूँ तो Challenges ये आ रहे हैं कि पैसा बच नहीं रहा है, सेव नहीं हो पा रहा है, उतना नहीं मिल रहा है जितना एक्चुअली आपको मिलना चाहिए, डिजर्विंग नहीं मिल पा रहा है, न्यू जॉब या न्यू अपॉर्चुनिटी हाथ में नहीं आ रही है, कुछ सही सही तरीके से क्लियर आ नहीं पा रहा है, जो चीज़ करना चाहते हैं वो कर नहीं पा रहे हैं, ठीक है। ओवर गिवर की एनर्जी में ज़्यादा रह रहे हैं, खर्चे ज़्यादा हो रहे हैं और आय कम हो रही है, और आप कोशिश करके कुछ हासिल कर भी रहे हो ना तो भी वो वेस्ट जा रहा है, कुछ भी काम नहीं आ पा रहा है, लाइफ काफ़ी टाइम से स्टक है, ठीक है। तो प्रोफेशनल और प्रोफेशनल करियर या फाइनेंस में अगर इस तरीके के Challenges आप लोगों की लाइफ में आ रहे हैं तो स्टेट हो गया, सिचुएशन या चैलेंज हो गया। अब हम बात करते हैं कि ये Challenges आ क्यों रहे हैं, ठीक है। Let me pick some cards for you guys. वैसे तो मुझे जहाँ तक है पता लग गया है और मैं उसके लिए आप लोगों को रेमेडीज दूंगी, बट फिर भी। हम्म, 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 सही बात है। Bottom of the deck six of wands. कभी भी आप जीत सकते हो, ऐसी बात नहीं है। देखो, सबसे पहली चीज़ तो ये जस्टिस का कार्ड यहाँ पे क्लियरिफाई कर रहा है कि ये आपके पास्ट लाइफ का कोई डेबिट है जो कि चुक रहा है अभी, ठीक है। पास्ट लाइफ में बहुत बार ऐसी सिचुएशंस होती हैं हमारे साथ, प्रेजेंट लाइफ में भी ऐसी होती है कि हमने उसका भला नहीं किया, हमने उसका सही नहीं किया, हमें उसके लिए कुछ और करना चाहिए था, है ना। हम बस सोचते रह जाते हैं, हमारे दिमाग में बहुत सारे थॉट्स आते हैं, हम सिर्फ सोचते रह जाते हैं और हम करते कुछ नहीं है। वो जस्टिस क्रिएट हो जाता है, एक कर्मा क्रिएट हो जाता है जो हमें चुकती होता है। तो ये पास्ट लाइफ के आपके नेगेटिव वाउज और आपके पास्ट लाइफ के नेगेटिव कर्माज हैं जो आपको प्रेजेंट लाइफ में फाइनेंस से रिलेटेड नेगेटिविटी दे रहे हैं। सेकेंड, खुद के लिए स्टैंड ना लेकर के ओवर गिवर की एनर्जी में रहने की वजह से ऐसा हो रहा है। ये Challenges तब तक रिपीट होते रहेंगे, तब तक रिपीट होते रहेंगे जब तक आप एक न्यू एनर्जी के साथ नए स्टेट ऑफ माइंड में ना आकर के कुछ स्टार्ट करें, कुछ नया क्रिएट ना करें। आप अगर हमेशा, आपका दिमाग आपको इंट्यूटिवली बहुत बार गाइड करने की कोशिश करता है। Pile number two people, I am feeling this energy.
आपका दिमाग आपको बहुत बार बहुत सारी चीज़ें गाइड करने की कोशिश करता है, बट आप उसकी सुनते ही नहीं हो, ठीक है। एट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में रहते हो। एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड बहुत इंट्यूटिव कार्ड होता है कि इस बंदी के पास देखो वाटर भी है, ठीक है। ये कभी भी वाटर से, क्योंकि वाटर क्या होता है, एनर्जी एब्जॉर्बर होता है, राइट। तो ये बंदी कभी भी, कभी भी इसकी जो रस्सियाँ हैं ना इतनी लूज़ हैं, इतनी ज़्यादा लूज़ हैं कि ये कभी भी खोल करके वाटर को सेंस करके इंट्यूशंस ले सकती है और इन सोर्ड से निकल सकती है, क्योंकि ये सोर्ड साइड में लग रहे हैं, इसके आसपास नहीं लग रहे हैं, लेकिन ये इसको खुद को पता है कि क्या करना चाहिए, बट स्टिल ये इसी एनर्जी में है। तो बताओ अब कैसे ठीक होगा फिर सब, ठीक है। तो ये Challenges क्यों आ रहे हैं वो भी मैंने आपको बता दिया। पास्ट लाइफ कर्मास है और प्रेजेंट लाइफ के भी कुछ नेगेटिव स्टेप्स हैं जो आप लिए जा रहे हो बार बार, ठीक है। अभी एक हो सकता है एक प्रॉपर डिवाइन टाइम नहीं आया हो, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपके मन में कुछ है लेकिन आप कर कुछ और ही रहे हो, ठीक है, उसका भी इम्पैक्ट पड़ रहा है। नाउ let me check आपके लिए क्या एडवाइस भगवान जी देते हैं और क्या उपाय या क्या टाइमिंग आपकी रहेगी जब ये चीज़ें सेटल हो पाएंगी। देखो, पहली बात तो ये भगवान आपको एक चीज़ बहुत स्ट्रांगली कहने की कोशिश कर रहे हैं कि ट्रस्ट करें, ट्रस्ट करें यूनिवर्स पर, ठीक है, ट्रस्ट करें एनर्जी पर, सब बढ़िया होगा, डोंट वरी। खुद divine spirit guides and angels आपके साथ हैं, don't worry. And spiritual growth करने की कोशिश करो। आ, एक मंत्र है ना, ओम तारे तू तारे तारे सोहा, you can chant this mantra as much as you can आपके CAREER के लिए, ठीक है। और फिर भी अगर चीज़ें सेटल नहीं हो रही तो आप एक काम करो, दुर्गा माँ की भक्ति कीजिए और आप उनके मंदिर में जा कर के उन्हें हरी चूड़ी, ठीक है, हरी या लाल चूड़ियाँ अर्पण कर सकते हो, दर्जन दर्जन ले जाओ, ठीक है। और हरी या लाल चूड़ी या दोनों का कॉम्बिनेशन भी आप लेके जा सकते हो, चुनरी के साथ लेके जाना हमेशा, उनको अर्पण कीजिए। और ये कब अर्पण कर सकते हो आप, ये कर सकते हो थर्सडे को या फ्राइडे को, ठीक है, थर्सडे को फ्राइडे को, any time you can do. और ये आप उनको अर्पण कर कर आइए और उनसे कह कर आइए, ठीक है, कि प्लीज़ मेरी ना आप ये चीज़ कीजिए, मेरा ये CAREER फाइनेंस से रिलेटेड चीज़ को सेटल कीजिए। आप ये रेमेडी भी कर सकते हो, ठीक है। बट आपको अपनी एनर्जीज़ को भी ठीक करना पड़ेगा। आप सोचते कितना ख़राब हो, है ना, इस डिप्रेसिव एनर्जी से बाहर आइए। अब मैं चेक करती हूँ इस रेमेडी को करने के बाद और इस रीडिंग के कब तक बाद आपके ये Challenges प्रोफेशनल और CAREER फाइनेंस से ख़त्म हो सकते हैं। ओके, नाइन ऑफ सोर्ड्स, भाई इस एनर्जी से बाहर आ जाओ। Five of cups, ठीक है, नाइन ऑफ कप्स। यहाँ पे नाइन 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 बहुत दिख रहा है मुझे, मतलब नाइन बहुत है यहाँ पर। I must say एक चीज़ जो मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग फील हो रही है, अगर आप लोगों को ट्रिपल नाइन बहुत दिख रहा है पाइल नंबर टू पीपल, समझ जाइए ये न्यू बिगनिंग करने का समय है। पास्ट की ख़राब चीज़ों को लाइफ से भगा दीजिए। जो चीज़ें आपको एंटरटेन नहीं कर रही हैं, जो चीज़ें आपके लिए सही नहीं हैं, आप उनके लिए जोकर मत बनिए, आप उनके लिए एंटरटेनर मत बनिए और वहाँ से अपने आप को कट ऑफ करके आगे बढ़ने की कोशिश कीजिए, ठीक है। This is the particular advice for you. अगर आप इसी ख़राब एनर्जी में रहे तो अभी कम से कम नौ महीने लग जाएंगे आपको इस चैलेंज से ओवरकम करने में। और अगर आप डिसअपॉइंटमेंट की एनर्जी को ख़त्म करके आगे बढ़ते हैं तो आगे आने वाले नाइन डेज़ या नाइन वीक्स आपकी लाइफ में स्टेबिलिटी आ जाएगी। आप इस करियर फाइनेंस के प्रोफेशनल नेगेटिव Challenges से बाहर आ जाएंगे। ओके, तो my beautiful pile number two people, I hope आप लोगों को आज की रीडिंग पसंद आई होगी। कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में कमेंट करके। इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और अगर आप लोगों को लगता है कि इस रीडिंग को किसी को देखना चाहिए तो आप उसे शेयर ज़रूर कर सकते हैं, that deserving candidate. और जी अपना अपना ख्याल रखें। मुझे INSTAGRAM पे फॉलो कर सकते हैं, सही ऑफिशियल INSTAGRAM का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दिया हुआ है, आप लोग जाके चेक कर सकते हैं। और आप लोग मुझे मेल कर सकते हैं for any kind of personal pay readings. जल्दी मिलेंगे एक और नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।